नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल Kaushalya's Desi Kitchen में हार्दिक स्वागत है। आज एक नए समोसा का रेसिपी लेकर आई हूँ, बहुत ही यूनिक है और बहुत ज़्यादा ये टेस्टी बनता है, बहुत ही कुरकुरा। आशा करती हूँ ये रेसिपी आपको पसंद आएगी। ढाई सौ ग्राम मैदा लिया है, सौ ग्राम मटर लिया है, सौ ग्राम पनीर लिया है हमने, इसे छोटे छोटे पीसेस में काट लिया है। एक चम्मच जीरा गोल की, कूटा हुआ अदरक एक चम्मच, हरी मिर्च और पाँच फोड़न, कड़ी पत्ता। आलू ढाई सौ ग्राम हमने उबाल लिया है और इसे छील लिया है। अब हम लेंगे मैदा। मैदा को हमें पहले सानना है। एक बर्तन में डाल लिया, एक चम्मच सूजी डाल देंगे, स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे, जवाइन मंगरेला एक चम्मच डाल देंगे और उसके बाद हम तीन से चार चम्मच इसमें तेल डालेंगे रिफाइन, और डालकर अच्छे से मिला लेंगे। ये देखिए इस तरह से अच्छे से मसल मसल के मिलाना है। और ये देखिए परफेक्ट हमारा जो हमने रिफाइन मिलाया था, इसी तरह से हमें चाहिए कि ये डो एक बन जाए हाथ से मोड़ने से, तभी जाकर हमारा समोसा कुरकुरा बनेगा। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम एक आटा लगा लेंगे, जिसे हम रोटी का आटा लगाते हैं उससे हल्का टाइट आटा लगाना है। तो ये देखिए हमने टाइट लगा दिया है और इसको हम आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे रेस्ट होने के लिए, प्लास्टिक से ढक देंगे कि आटा सेट हो जाए। अब हम मसाले तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने तेल डाल दिया है कढ़ाई रखकर, और गर्म हो जाए तो इसमें हम डाल देंगे पनीर। पनीर को हल्का भून लेना है, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, बस हल्का सा कलर आए तो हम निकाल लेंगे। ये देखिए बहुत ही अच्छा कलर आया है और पनीर भी हमारा एकदम सॉफ्ट है। निकाल लेंगे एक बर्तन में। के बाद हम बाकी चीज़ें डालेंगे। इसमें पाँच फोड़न हमने डाल दिया है, पाँच फोड़न चटक जाए तो कड़ी पत्ता डाल देंगे और इसके बाद हम इसे साइड कर लेंगे और इसी में डाल देंगे मटर। मटर हमारा कच्चा है तो मटर को थोड़ा सा पका लेंगे हम। अब इसके बाद हम इसमें डाल देंगे नमक, हमने डाल दिया स्वाद अनुसार, हरी मिर्च डाल दिया है, डालकर मिला लेंगे। अदरक भी डाल दिया है एक चम्मच कुटा हुआ, और हल्दी पाउडर, सारी चीज़ों को डालकर मिला लेंगे। जीरा गोलकी को जो हमने कूट कर रखा था उसे भी डाल दिया है और मिला लेंगे। अब इसी में डाल देंगे आलू। आलू को हमने छोटा छोटा रोड़ी जैसा रखा है, यानी छोटे छोटे टुकड़ों में, ज़्यादा मैश हमने आलू को नहीं किया है। बस इसी तरह से हमें चाहिए। अच्छे से इसे मिला लेना है। और इसमें हमने डाल दिया पनीर मसाला एक चम्मच, बड़ा चम्मच से, और डालकर मिला लेंगे। इसका टेस्ट जो है बहुत ही बढ़िया आता है। अब इसी में पनीर को डाल देंगे। बिना लहसुन प्याज का समोसा का रेसिपी है। आप कभी भी जब लहसुन प्याज नहीं खा रहे हैं किसी भी त्यौहार में तो आप इसे बनाकर खा सकते हैं। हरी धनिया भी हमने डाल दिया है, इससे बहुत ही ज़्यादा टेस्ट बढ़ जाता है। और डालकर मिला लेंगे, निकाल कर एक बर्तन में रख देंगे ठंडा होने के लिए। और इसके बाद हम चलिए आटा की तरफ चलते हैं। आटा हमारा अच्छे से सेट हो चुका है, देख सकते हैं सॉफ्ट हो चुका है। तो चलिए अब हम चकला पर इसे रोल कर लेते हैं। इसके बाद हम इसका लोई काटेंगे, इसको अच्छे से मिला लेंगे। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे रेसिपी को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए कि आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिल जाएगा। और इसी तरह से हमें आप सपोर्ट करते रहिए और बेल वाली घंटी बजाना बिल्कुल मत भूलिएगा। देखिए लोई हमने बातों बातों में ही काट लिया है। तो चलिए अब बाकी का हम रख देते हैं ढक कर, सूखे नहीं, और इसका हम लोई बना लेते हैं। तो जैसे हमें आपको पहले ही मैं बता देती हूँ कि हमें इसे बेलना कैसे है। रोटी से थोड़ा छोटा और पूड़ी से थोड़ा बड़ा इसे बेलना है। तो चलिए इसको हम सूखा मैदा लगाकर बेल लेते हैं। इस तरह से ये बहुत ही कुरकुरा बनता है समोसा और बेहद ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो ये देखिए हमने पूड़ी से थोड़ा बड़ा बेला है और रोटी से थोड़ा छोटा। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। तो ये देखिए मसाले को हम इस तरह से रोल करके डालेंगे एकदम बराबर से, और एक बार ऐसे मोड़ लेंगे। और ये देखिए अब हम क्या करेंगे कि थोड़ा सा कट लगा लेंगे इस तरह से। इस तरह से रोटी जैसा या पूड़ी जैसा फूलेगा भी नहीं और बहुत ही क्रिस्पी बनेगा हमारा समोसा और टेस्टी। तो चलिए इसको मोड़ लेते हैं। अब इसको क्या करना है, आपको साइड में पानी लगाकर इसे सटाना है कि ये खुले नहीं तेल में जाते के साथ। तो ये देखिए हमने लोई में पहले से ही पानी लगा दिया था, आपको बताया नहीं, अगले लोई में मैं आपको बता देती हूँ कि पानी कैसे लगाना है और अच्छे से साइड साइड में मोड़ना है। तो ये देखिए इस तरह से पानी आपको इसे साइड में लगा लेना है कि ये मोड़ने के बाद खुलेगा नहीं तेल में। अब ये देखिए इस तरह से मसाले को रोल करके रखना है, एक जगह नहीं रखना है। अब एक बार इसे फोल्ड कर लेंगे इस तरह से, और फोल्ड करने के बाद दोबारा इसे फोल्ड करेंगे और यहाँ पर हम साइड में क्या करेंगे, कट लगा देंगे। ये देखिए कितना आसान है, कोई भी मोड़ने का झंझट नहीं है, कोई भी बना सकता है। और साइड में हमने पहले पानी लगा दिया है और इस तरह से क्या होगा कि समोसा अच्छे से चिपक जाएगा और तेल में जाने के बाद खुलेगा नहीं। बहुत आसान रेसिपी है, कोई भी, भी बना सकते हैं। घर में गेस्ट आए हों या घर में पार्टी हो, बर्थडे हो, कभी बना सकते हैं इसे। अगर आप लहसुन प्याज खाते हो तो उसमें लहसुन डाल सकते हैं। ये देखिए हमने बना लिया बातों बातों में ही। अब चलिए इसको तलने का प्रोसेस जारी करते हैं। यहाँ पर कढ़ाई हमने रख दिया है और इसमें डाल देंगे रिफाइन। और रिफाइन पहले गर्म कर लेना है और उसके बाद थोड़ा ठंडा हो जाए तो इसे तेल 80% गर्म होना चाहिए, 100% नहीं, तभी हमारा समोसा जो है कुरकुरा बनेगा।
और लो मीडियम पे हमें पकाना है इसे। तो ये देखिए, एक तरफ थोड़ा सा देर हो जाए, दो मिनट के बाद इसे पलटना है, डालते के साथ नहीं पलटना है। तो ये देखिए बिल्कुल खुलेगा भी नहीं और बहुत आसान तरीका है। दोस्तों, अगर आपने हमारा कौन वाला समोसा बनाने का रेसिपी नहीं देखा है तो आई बटन पर उसका लिंक दिया हुआ है, आप वहां जाकर देख सकते हैं। तो ये देखिए गोल्डन ब्राउन ये हो चुका है, बहुत ही करारा और बहुत ही क्रिस्पी है ये। और इसमें बहुत कम तेल लगता है, इसमें हमने सूजी डाला था। अदरक, धनिया, पुदीना, हरी मिर्च और नींबू हमने लिया है चटनी बनाने के लिए। चटनी पीसकर हम डालेंगे नींबू का रस। नमक डाल दिया है। अब इसी में हम डालेंगे नींबू का रस एक चम्मच खटास के लिए और मिला लेंगे इसको। बेहद ज़्यादा ये टेस्टी लगता है। अब हम चलिए परोसते हैं गर्मा गर्म ये समोसा। ये नई रेसिपी है, कभी भी आप इसे बना सकते हैं। ये देखिए देखने में भी खूबसूरत है और खाने में भी बहुत ज़्यादा ये टेस्टी और क्रिस्पी भी है। ये चटनी और यहाँ पर टमाटर सॉस के साथ इसे हमने परोसा है। आपको अगर हमारा रेसिपी अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, अपने घर पे ट्राई कीजिएगा। तो ये देखिए कितना क्रिस्पी है और कितना करारा है। दोस्तों, अगर आपको हमारा रेसिपी पसंद आए तो हमारे रेसिपी को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। फिर से मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ।